Welcome to student Darbar channel. आज हम लोग पढ़ेंगे जो मीनिंग्स हैं, meaning बहुत इम्पोर्टेंट्स हैं, तो उनका हिंदी अर्थ के बारे में पढ़ेंगे और उनका जो उपयोग होता है सेंटेंस में, जो उसका यूज होता है वह कैसे किया जाता है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो हम लोग शुरू कर रहे हैं। आज बहुत सारे वर्ब हैं आपके सामने, तो सीरियल नंबर से हम लोग शुरू कर रहे हैं। वर्ब नंबर वन से, एक से। पहला है यहाँ पे आपके सामने दिख रहा है स्क्रीन पे वन, एक्ट। एक्ट मीन्स क्या होता है? काम। एक्ट मीन्स क्या होता है? कार्य होता है। एक्ट मीन्स क्या होता है? कार्य। यहाँ पे जो दिख रहा है, तो इसका उपयोग कैसे करेंगे? तो the governments was slow to act, क्या मतलब सरकार जो है इस एक्ट पे धीमे कार्य कर रही है। The government was slow to act, तो एक्ट मीन्स क्या होता है? कार्य होता है। एक्ट मीन्स क्या होता है? कार्य होता है। दूसरा देखिए एग्री। एग्री मीन्स होता है सहमत होना। एग्री मीन्स क्या होता है? सहमत होना। तीसरा क्या होता है? एराइव। एराइव मीन्स होता है आना या आ पहुंचना। एराइव्ड भी होता है इसका सेकेंड फॉर्म। तो arrive, A double R I V E, arrive. यहाँ पे जो इसके सामने दिया हुआ है इसका यूज दिया हुआ है, इसका प्रयोग कैसे करते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा है। आस्क मीन्स क्या होता है? पूछना। आस्क मीन्स क्या होता है? पूछना। यहाँ पे देखिए A S K, ask means क्या होता है? पूछना होता है। आस्क मीन्स पूछना होता है। ए एक बी ए की, बेक मीन्स सेकना होता है। जैसे रोटी वगैरह आप सेकते हैं ना, बेक, बेक मीन्स क्या होता है? सेकना। B A K E, bake means सेकना होता है। अब यहीं पे ब्रिंग मीन्स क्या होता है? ब्रिंग मीन्स लाना, लाओ। Bring, B R I N G, bring means क्या होता है? लाना, लाओ। अब ब्रिंग इसको पढ़ते हैं। बाई मीन्स क्या होता है? खरीदना। B U Y, buy means क्या होता है? खरीदना या खरीद है क्या यहाँ पे लिखा गया है। यहाँ पे देखिए बाई मीन्स क्या होता है? सातवें नंबर पे। आठवें पे क्या होता है? काल। काल मीन्स बुलाना। यहाँ पे देखिए हिंदी में भी लिखा गया बुलाना, बुलाना। जैसे इसका यूज क्या होगा यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, I will call you at one P M, यहाँ पे इसका यूज दिया हुआ है यहाँ पे। उसके बाद climb, C L I M B E, climb means चढ़ना। जैसे पेड़ रोड पे चढ़ा जाता है ना, तो उसके लिए क्लाइंब का यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पे लिखा गया है he will climb M T, मतलब एम टी का मतलब माउंट एवरेस्ट, ठीक, this year मतलब वह इस साल माउंट एवरेस्ट पर चढ़ेगा। तो यहाँ पे इसका यूज दिया हुआ है। उसके बाद आगे देखेंगे दसवें नंबर पे दिया cry, C R Y, cry means क्या होता है? रोना, चिल्लाना। उसके बाद दिया dance, D A N C E, dance means नाचना, D A N C dance. Dream, बारह नंबर पर ड्रीम, ड्रीम मीन्स ख्वाब होता है, ख्वाब। उसके बाद दिया ड्रिंक, ड्रिंक मीन्स क्या होता है? पीना, D R I N K, drink, drink means होता है पीना। Eat, E A T, eat means खाना, E A T, eat means खाना, यहाँ पे खा लिखा गया है। जैसे will you eat somethings, क्या तुम कुछ खाओगे, यहाँ पे यहाँ लिखा गया क्या तुम कुछ खाओगे, will you eat something. अब यहाँ पे पंद्रह नंबर पे देखिए क्या लिखा, फाल, फाल मीन्स गिरना, जैसे पेड़ से कुछ गिर जाता है ना, और फाल, फाल मीन्स क्या होता है, गिरना। जैसे the vase could have fallen from the table, यहाँ पे लिखा गया है the vase could have fallen from the table, इसका उपयोग दी। क्रेब, यहाँ पे C R A B E crab, तो क्रेब मीन्स पकड़ लेना, ठीक। यहाँ पे इसका उपयोग लिविंग फ्रॉम हर होम, इसका मतलब उसने घर से निकलते वक्त अपना मास्क पकड़ लिया, ठीक। क्रेब मीन्स क्या होता है, पकड़ लेना। अगला देखिए यहाँ पे हेल्प, हेल्प मीन्स मदद करना, सहायता करना। She wanted me to help her, अर्थात वो चाहती थी मैं उसकी मदद करूं। क्या वह चाहती थी मैं उसकी मदद करूं। यहाँ देखिए हिंदी इसका नीचे लिखा हुआ है। अगला अट्ठारह देखिए जंप, जंप मीन्स क्या होता है, कूदना। J U M P, jump means छलांग लगाना, कूदना, यहाँ पे दिया हुआ है। तो इसका हिंदी उपयोग यहाँ पे दिया हुआ है और उसका उसी को हिंदी में नीचे लिखा गया है। अगला देखिए लाफ, लाफ मीन्स हंसना, L A U G H, laugh means क्या होता है, हंसना, इसका उपयोग यहाँ पे दिया हुआ है लाफ। उसके बाद आगे देखिए छोड़ना, एक लीव होता है, L I V leave means रहना होता है, तो ये छोड़ना होता है, लेफ्ट वाला है जिसका सेकंड फॉर्म। तो प्लीज़ लीव हर अलोन मतलब उसे अकेले छोड़ दो। यहाँ लिखा गया कृपया उसे अकेले छोड़ दो, यहाँ पे लिखा गया हिंदी में कृपया उसे अकेले छोड़ दो, ठीक। अगला देखिए लिसन, लिसन मीन्स सुनना होता है, यहाँ पे लिखा गया लिसन मीन्स क्या होता है, सुनना। Listen to the teacher carefully मतलब टीचर को ध्यान से सुनो, टीचर को ध्यान से सुनो। मेक मीन्स क्या होता है, बनाना, बनाना। Make, make means can you make tea for me, can you make tea for me, क्या हम मेरे लिए चाय बना दोगे, क्या तुम मेरे लिए चाय बना दोगे। यहाँ पे देखिए क्या तुम मेरे लिए चाय बना दोगे, मेक मीन्स बनाना। वैसे हम बनाने के लिए, कुकिंग के लिए कुक का प्रयोग किया जाता है बनाने वगैरह के लिए, और जो फर्नीचर से संबंधित चीज़ बनाए जाते हैं उसके लिए मेड का प्रयोग किया जाता है। रीड मीन्स क्या होता है, पढ़ना, आर ए डी, यहाँ पे लिखा है रीड दी चैप्टर लाउडली, अध्याय को जोर से पढ़ो। यहाँ पे क्या लिखा गया, अध्याय को जोर से पढ़ो, ठीक। रीड दी चैप्टर लाउडली मतलब क्या होता है, जोरों से, यहाँ पे जो लिखा गया लाउडली। अब यहाँ पे स्टडी मीन्स अध्ययन करना, यहाँ पे स्टडी मीन्स पढ़ना, अध्ययन करना होता है, जैसे खुद के लिए यूज किया जा सकता है। I will study after my swimming class, यहाँ पे देखिए स्विमिंग क्लास, यहाँ पे मैं अपनी स्विमिंग क्लास के बाद क्या पढ़ूंगा, यहाँ पे मैं अपनी स्विमिंग क्लास के बाद पढ़ूंगा, यहाँ पे जो लिखा हुआ है। अगला है प्ले मीन्स खेलना, प्ले मीन्स क्या होता है, खेलना। लेट्स प्ले, यहाँ पे लेट्स प्ले, चलो लूडो खेला जाए, यहाँ पे क्या लिखा लेट्स प्ले लूडो, चलो लूडो खेला जाए यहाँ पे। अब आगे देखिए, आगे R U N run means दौड़ना होता है, ठीक। मुझे बस दौड़ कर पकड़नी चाहिए। जैसे बस वगैरह पे हम लोग दौड़ के पकड़ते हैं ना, तो क्या यूज करते हैं, रन, रन। सेंड मीन्स क्या होता है, भेजना। सेंड मीन्स कितना भेजना होता है, तो एस सी ई एन डी होता है send. Send the letters to me, मुझे खत भेज दो। यहाँ पे लिखा गया है send me letter to me, मुझे खत भेज दो। इसका उपयोग कैसे करेंगे उसके बारे में दिया हुआ है। अब आगे से सिंग मीन्स क्या होता है, S I N G, sing means गाना, जैसे गाना, गीत गाना वगैरह होता है ना, जैसे बहुत सारे गीत निकलते हैं, एक्टर गाते हैं। जैसे यहाँ पे Rashmi is singing in her room, Rashmi अपने कमरे में क्या गाने गा रही है, रश्मि अपने कमरे में गाने गा रही है, यहाँ पे लिखा हुआ है। टॉक मीन्स क्या होता है, बोलना, बात करना, तो इसका उपयोग यहाँ पे दिया हुआ है। थ्रो मीन्स क्या होता है, यहाँ पे तीस नंबर पे देखिए, थ्रो मीन्स क्या होता है, फेंकना। थ्रो मीन्स क्या होता है, फेंकना। आगे देखिए थ्रो के बाद टच मीन्स क्या होता है, टच मीन्स छूना, टच करना, ठीक। Do not touch these vessels, इस पटिल्स मत छुओ, इस पाती, पाटिले को मत छुओ। यहाँ पे लिखा गया do not touch these vessels, इस पातीले को मत छुओ। यहाँ पे जो इसका उपयोग लिखा गया है यहाँ पे, ठीक। टच मीन्स क्या होता है, छूना, जो इकतीस नंबर पे दिया हुआ है। अब आगे देखेंगे vote, V O T E, vote means क्या होता है, वोट देना। यहाँ पे वोट जैसे मतदान करना होता है ना, उसी को vote, V O T, vote means vote देना। तो इसका यहाँ पे क्या है, उपयोग किया गया है। राइट मीन्स क्या होता है, लिखना, W R I T E, write means क्या होता है, लिखना। तो इसका ही वाज राइटिंग यहाँ पे थ्रो आउट दी एग्जाम, ठीक। तो इसको हिंदी में यहीं पे लिखा हुआ है, इसका प्रयोग किया गया है। बैलेंस मीन्स क्या होता है, संतुलन। बैलेंस मीन्स तराजू देखिए ना, जो बैलेंस करता है, संतुलन। तो balance, B A L N C, balance means क्या होता है, संतुलन होता है। बैलेंस मीन्स संतुलन होता है। अब यहाँ पे देखिए चेक मीन्स क्या होता है, चेक, चेक मीन्स होता है जांचना, ठीक। चेक मीन्स जांचना होता है यहाँ पे, तो इसका उपयोग यहाँ पे दिया हुआ है। चूज मीन्स क्या होता है, चुना, चुनना होता है। Choose, C H double O S C, choose means चुनना होता है। You should choose between the two subjects, यहाँ पे लिखा गया ना, दो सब्जेक्ट के बीच में चुनना, तो चुनना होता है। उसके बाद यहाँ पे कलेक्टेड मीन्स भी होता है जुटाना, इकट्ठा करना, ठीक। तो इसका उपयोग दिया हुआ है कलेक्टेड का। डिसाइडेड मीन्स क्या होता है, निर्णय लेना। D E D E C I D E, decided means क्या होता है, निर्णय लेना, इसका उपयोग यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक। आगे देखेंगे अड़तीस उनतालीस नंबर पे, यहाँ पे डेवलप, डेवलप मीन्स क्या होता है, विकसित। D E V E L O P E D, develop means क्या होता है, विकसित, तो इसका उपयोग यहाँ पे दिया हुआ है। इवेल्यूटेड मीन्स क्या होता है, मूल्यांकन, इसको इवेल्यूशंस होता है। E V A L U T I O N, जो जैसे मेजरमेंट के चैप्टर में रहता है, इवेल्यूटेड यहाँ पे दिया हुआ है, तो मूल्यांकन। यहाँ पे जैसे teacher, the teacher evaluated our marks quickly, teacher ने क्या हमारे अंकों का जल्दी से क्या मूल्यांकन किया, यहाँ दिया हुआ है। एग्जाम्पल्स मीन्स क्या होता है, एग्जाम, <clears throat> एग्जामाइन, एग्जामाइन मीन्स होता है जांच, एग्जाम से बना है examine, E X A M I N E, examine means होता है जांच। जैसे परीक्षा वगैरह होता है ना, एग्जामिनर आते हैं ना, तो उसी का है, एग्जामिनर से ही बना एग्जामाइन, तो यहाँ पे जांच वगैरह होता है। गेन मीन्स क्या होता है, लाभ, G A I N, gain means क्या होता है, लाभ, ठीक। आगे नीचे देखिएगा तैंतालीस नंबर पे इम्प्लीमेंट मीन्स क्या होता है, लागू। इम्प्लीमेंट, जैसे इम्प्लीमेंट मीन्स क्या होता है, लागू। जैसे कोई भी कानून बनता है तो गवर्नमेंट इम्प्लीमेंट करती है, ठीक, उस लागू करती है, उसको सभी के लिए लागू करती है। इन्फॉर्म मीन्स क्या होता है, सूचित करना, सूचना होता है। जैसे I N F O R M, inform मतलब क्या होता है, सूचना, सूचित करना। हाई प्रेजेंटेड मीन्स क्या होता है, प्रस्तुत करना। P R E S E N T E D, presented मतलब प्रस्तुत करना। जैसे यहाँ पे क्या इसका उपयोग लिखा है, Aman presented the presentation in front of others, मतलब अमन ने दूसरों के सामने क्या प्रस्तुति दी, यहाँ पे इसका लिखा गया है, एक उपयोग लिखा गया है, अमन ने दूसरों के सामने क्या है, प्रस्तुति दी। उसके बाद देखिए छियालीस नंबर पे handle, handled, H A H A D L E D, handle मतलब संभालना। जैसे जैसे देखते हैं ना गाड़ी ड्राइवर चलाते हैं तो हैंडल से सबको गाड़ी को संभालते हैं, तो उसी तरह और भी चीज़ जिम्मेदारी या अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करना, संभालना, तो यहाँ पे संभालना होता है, यहाँ पे इसका उपयोग दिया हुआ है। यहाँ पे मैनेज्ड मतलब कामयाब होता है, managed, M A N A G E D, managed, तो यहाँ पे उपयोग इसका दिया हुआ है, जैसे we manage to reach the station on time, यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड, ऑर्गेनाइज मतलब व्यवस्था करना, O R G A N I Z E D, organise मतलब व्यवस्था करना। यहाँ पे दिया है executed, E X E C U T E D, executed mean निष्पादित करना, अंजाम, अंजाम। तो यहाँ पे जैसे Akash executed the plan accord, यहाँ पे दिया अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंगली, आकाश ने यूज अनुसार, ठीक, योजना का अंजाम दिया, मतलब आकाश ने यूज के अनुसार योजना का क्या अंजाम दिया। यहाँ निष्पादित हो जाएगा, अंजाम होता है, हो जाएगा किसका, एक्सक्यूटेड का। आगे देखिए पचास नंबर पे क्रिएटेड, क्रिएटेड मीन्स क्या होता है, क्रिएटेड, क्रिएटेड मीन्स होता है बनाया, ठीक, क्रिएट मतलब क्रिएट करना, कुछ नया चीज़ बनाना होता है। जैसे we have created the website, हमने वेबसाइट बना दी है। यहाँ पे वॉच मीन्स क्या होता है, देखना। I am gonna watch movie now, मतलब I am gonna, ठीक, वॉच मूवी ना, वॉच मीन्स क्या होता है? देखना, टीवी वगैरह, वाचिंग द न्यूज़ आप सुनते होंगे तो टीवी वगैरह देखने के लिए वॉच का प्रयोग होता है, W A T C H. और यहाँ पे बैरो मीन्स क्या होता है? उधार लेना, तो बैरो का यहाँ पे क्या है? उपयोग दिया हुआ है। कैरी मीन्स होता है C A double R Y, carry means ले जाना, carry your water bottle along with your, with you, यहाँ पे इसका उपयोग दिया हुआ है। कैच मीन्स क्या होता है? पकड़ना, यहाँ पे कैच चौवन नंबर पे क्या दिया हुआ? कैच दिया हुआ है, C A T C H. Catch means क्या होता है? पकड़ना होता है। कैच मीन्स क्या होता है? पकड़ना होता है, पकाना। सी ओ सी के कॉक मीन्स मुर्गा हो जाएगा। आइए सी डबल ओ के कुक होता है, कुक मीन्स होता है पकाना, किचन वगैरह में जो वस्तु बनाई जाती है उसके लिए कुक का प्रयोग किया जाता है। ठीक, उसके बाद क्रीप मीन्स क्या होता है? रेंगना। रेंगना जैसे के, केचुल दिए हैं, केचुआ देखें ना, तो जो क्रीपिंग करते हैं, रेंगते हैं, जो रेंग के चलते हैं। ड्रा मीन्स क्या होता है? खींचना। ड्रा मीन्स क्या होता है? खींचना। ठीक, जैसे मैच बॉक्स देखे होंगे तो उसमें अंदर पहले ड्रॉ की जाती है, उसके बाद उसमें से तीली निकाली जाती है। तो ड्रॉ मीन्स क्या होता है? खींचना। यहाँ पे उसका उपयोग दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए मीन्स क्या होता है? उड़ना। F L Y fly means उड़ना। L fight, F I G H T fight means क्या होता है? लड़ना। फाइट मीन्स क्या होता है? लड़ना। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे साठवें नंबर पे यहाँ पे किक, किक मीन्स लात मारना। यहाँ पे किक तो फिल्म भी आप देखे होंगे सलमान खान का, तो किक मीन्स क्या होता है? के आई सी के किक मीन्स क्या होता है? लात मारना। एट लास्ट, ठीक, मिहिर किक्ड दी बाल, मतलब अंत में क्या हुआ? मिहिर ने बाल को किक मार दिया, आखिर में मिहिर ने बाल को लात मार दिया, यहाँ पे उसका उपयोग दिया हुआ है। स्विंग मीन्स क्या होता है? झूलना। Swing, swing S W I N G, swing means क्या होता है? झूलना। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है the angry child wanted to swing the slides, वो गुस्से में, यहाँ पे इसका उपयोग दिया हुआ है यहाँ पे। तो ये टोटल इकसठ meaning है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जो मैंने आपके लिए लाया है। सबसे बड़ी बात जो है इस meaning की, सबसे बड़ी बात जो इकसठ meaning दिया हुआ है, तो इनकी इंग्लिश दिया हुआ है, उसके बाद हिंदी दिया हुआ है, उसके बाद उसका उपयोग दिया हुआ है, कैसे उसका वाक्यों में उपयोग करेंगे, उसके बाद उसके नीचे हिंदी में भी लिखा गया है, हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिखा गया है। तो आप इसको आराम से पढ़ते जाएंगे तो आपका meaning भी तैयार हो जाएगा, उसका उपयोग कैसे करेंगे वो भी तैयार हो जाएगा, और नीचे आप हिंदी को कैसे जल्दी जल्दी से कन्वर्ट करेंगे उसके बारे में भी आपको अच्छे से नॉलेज मिलेगा। तो इस वीडियो में एक से इकसठ तक meaning देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे अभी इकसठ के बाद जो आ गया एक्शन वर्ब्स, एक्शन वर्ब होते हैं, ठीक, तो एक्शन वर्ब के बारे में बताएंगे। यहाँ पे एक्शन वर्ब हम शुरू करने चल रहे हैं। यहाँ पे देखिए एक्शन वर्ब, बहुत सारे एक्शन वर्ब होते हैं, जैसे यहाँ पे तो एक्शन वर्ब के बारे में भी हम बताएंगे।